हेलो गाइज, तो आज हम एक ऐसे टोपिक पर बात करेंगे, जो अपने मेरी वीडियो में भी बहुत सी में सुना होगा फाइबर होता क्या है आज हम जानेंगे फाइबर के बारे में कि फाइबर क्या है और सरीर में इसकी कमे होने से हमें क्या क्या परिशानी हो सकती है तो करते हैं स्टार्ट फाइबर एक तरह का कार्बो हाइडरेट होता है जिसमें पोसन तो काफ़ी कम होता है लेकिन पाचन सम प्रूट्स पानी में आसानी से खुल जाते हैं यह सरीर में गाड़ा जैल बनाता है जो कोलेस्टोल को कंट्रोल करने का काम करता है और इसके अलावा यह बलड सुगर डायबटीस के मरीजों के लिए भी काफी फाइदे मद होता है और बात करते हैं एगलोंसिल फाइबर की एगलोंसिल फाइबर में गेहू, नट्स और बहुत सी वेज़िटेबल्स आती है जो पानी में खुलते नहीं है क्योंकि इसकी सरचना मोटी और कुर्दरी होती है और क्या हम जानते हैं कि हमें फाइबर एक दिन में 38 गराम तक लेना चाहिए जो लगबग 3 कोटोरी दलिया के समान है और एक मज़े की बात कि जो लोग ज़यादा फाइबर का सेवन करते हैं वो लोग बिमार बीक कम पड़ते हैं अब हम जानते हैं कि फाइबर की उचित मातरा नहीं मिलने पर क्या-क्या हानी हो सकती है यह मोटा पे का सिकार हो सकता है पेट साफ नहीं रहता मुँ में छाले हो सकते है कब जो हो सकती है गैस हो सकती है ऐसी डीटी भी हो सकती है तो अपनी डाइट में फाइबर को जरूर सामिल करो टैंक्स फूर वाचिंग आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो हम से जुड़े रहे